किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे single super phosphate fertilizer के बारे में। दो तरह से ये फर्टिलाइज़र बनाया जाता है, एक दानेदार, दूसरा पाउडर फॉर्मुलेशन में। Single super phosphate fertilizer हमें दानेदार फॉर्म में भी देखने को मिलता है। दानेदार फर्टिलाइज़र घुलने में थोड़ा सा समय ज़रूर लगाते हैं, लेकिन लंबे समय तक अपना असर बनाए रखते हैं। इसीलिए कुछ पौधों में, साग सब्जियों में दानेदार फर्टिगेशन की ज़रूरत भी होती है। आपने मिट्टी की जांच करवा रखी है, आपको 10 से 15 प्रतिशत फास्फोरस की आवश्यकता है। ऐसे में आप पाउडर फॉर्मुलेशन का यूज़ कर सकते हैं। पाउडर फॉर्मुलेशन का फर्टिलाइज़र इंस्टेंटली काम करता है और साथ में पाउडर होने के कारण ये 100 प्रतिशत मिट्टी में घुलने की क्षमता रखता है। बाकी बात पौधों की जड़ों पर आती है कि पौधा इसे कितना ग्रहण कर सकता है। बात करेंगे ये फर्टिलाइज़र पौधे में कौन-कौन से पोषक तत्वों की कमी को पूरा करता है। इसमें हमें सल्फर, फास्फोरस और जिंक मिलता है। इसे ssp fertilizer भी कहा जाता है, यानी single super phosphate fertilizer. ये फर्टिलाइज़र चूना पत्थर से बनाया जाता है और ये मिट्टी के पीएच लेवल को स्टेबल रखता है, यानी ये आपकी मिट्टी के पीएच को न्यूट्रल रखेगा। मिट्टी का पीएच लेवल सही रहेगा तभी जो आपने मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स डाल के रखे हैं इन सभी को पौधा प्रॉपरली ले पाएगा। टेक्निकल कंटेंट की बात की जाए, जिंक, फास्फोरस और सल्फर इसमें हमें मिलता है। फास्फोरस की मात्रा 16 प्रतिशत, सल्फर 11 प्रतिशत और जिंक शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत इसमें हमें मिलता है। बात करेंगे फास्फोरस की, आखिर फास्फोरस क्या काम करता है पौधे में। फास्फोरस का मुख्य काम होता है नई जड़ें तैयार करना। जब पौधे में नई जड़ों का विकास होगा, नई फीडिंग रूट्स बनेगी, तो पौधा प्रॉपरली जो ज़मीन में, सॉइल में एलिमेंट्स है उन सभी को खींच पाएगा, जिससे पौधा काफ़ी हेल्थी रहेगा। ssp fertilizer में हमें सल्फ़र भी मिलता है। सल्फ़र आपके फ्रूट क्वालिटी को बेहतरीन बनाता है और मुख्य तौर पर किसान भाई इसका यूज़ करते हैं सरसों में, नारियल में, अखरोट में, बादाम में। इन सभी से जो तेल की पैदावारी होती है उसमें ये काफ़ी वृद्धि करता है।
सल्फर आपके पौधे को स्ट्रांगनेस देता है और साथ में फल फूल की गुणवत्ता को भी बढ़ाता है। इसमें हमें जिंक भी देखने को मिलता है। जिंक पौधे के लिए बहुत ही ज़रूरी पोषक तत्व है। जिंक क्लोरोफिल बनाने का प्रयास भी करता है। जितना ज़्यादा क्लोरोफिल बनेगा उतना ही ज़्यादा हमें फसल में हरापन देखने को मिलेगा। सेकेंडली, ये कार्बोहाइड्रेट का भी निर्माण करता है। जिंक की कमी से पौधे की पत्तियों में सबसे पहले बाहरी किनारों से पीलापन आना शुरू हो जाएगा। आप पत्ते पर ध्यान से नज़र डालेंगे तो आपको दिखेगा बाहर से तो पत्ती पीली है और जो उसकी नसें हैं, अंदर वाली जो नसें हैं, लाइनें हैं, उसमें आपको हरापन दिखेगा। यहीं से पता लगता है कि आपके पौधे में जिंक की कमी है। ssp fertilizer कुछ हद तक जिंक की कमी को भी पूरा करता है। इस फर्टिलाइज़र को आप सभी प्रकार की फसलों पर डाल सकते हैं। इसका सही समय बीज बुआई से पहले का रहता है। आपको बीज बुआई से पहले इसे डाल देना है, खोद कर अच्छे से मिला लेना है, उसके बाद आप बीज बुआई कर सकते हैं। पाउडर फॉर्म में और जो दानेदार फॉर्म में ये फर्टिलाइज़र आता है, इनमें मुख्य तौर पर इतना ही फ़र्क है। जो ये पाउडर फॉर्मुलेशन का फर्टिलाइज़र है ये काफ़ी जल्दी काम करना शुरू कर देता है। दानेदार ssp से बढ़िया रिज़ल्ट हमें इस पाउडर ssp के मिलते हैं। बात करते हैं इसके रेट के बारे में। ये पचास किलो की पैकिंग आपको पाँच सौ रुपये तक मिल जाएंगी। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहां से इसे ख़रीदते हैं तो आपको कुछ डिस्काउंट ज़रूर मिलेगा। इस चैनल पर आपको कृषि से संबंधित ही जानकारी मिलती है। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की जानकारी मिलती रहे।